हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे क्लास सिक्स के चैप्टर थ्री PLAYING_WITH_NUMBERS की। PLAYING_WITH_NUMBERS में हम लोग पढ़ेंगे कि नंबर ऑफ अरेंज, मतलब कोई भी नंबर है उनको अरेंज कैसे की, न, करें हम लोग। इंट्रोडक्शन में हम लोग देखेंगे कि सपोज एक लड़का है रमेश, उसके पास सिक्स बॉल्स हैं। अब उसको अरेंज, उसको सिक्स बॉल अरेंज ऐसे करना है कि हर रो में एक एक बॉल हो। अब रो कैसी होती, हॉरिजॉन्टल फॉर्म क्या, हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट ऑफ थिंग्स क्या कहलाता, रो, और वर्टिकल अरेंजमेंट क्या कहलाता, कॉलम। तो अब उसे रो में, हर एक रो में एक बॉल चाहिए, ठीक है। तो एक बॉल ये आ गई, दो, तीन, चार, पाँच, छः। उसके पास सिक्स बॉल थी, सिक्स बॉल को उसने ऐसे अरेंज कर दिया कि हर एक रो में एक बॉल आई, ठीक है। अब सपोज उसको ऐसे करना हो कि हर एक रो में दो बॉल्स आए, तो कैसे होगा, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, तीन रो और दो कॉलम, ऐसे हो गई। अब सपोज उसको, उसको बोला है कि ती-, एक रो में तीन बॉल्स आए, वन टू थ्री, वन टू थ्री, तो यहाँ पे तीन, दो रो बन गई और तीन कॉलम। अब यहाँ पे चार, ए, अब एक रो में चार तो आ जाएंगी, लेकिन वो इक्वल नंबर नहीं होगा। अगर सपोज यहाँ पे हमने चार बॉल यहाँ पे रख दी और दो यहाँ पे, तो ये फाइनाइट नहीं है, इक्वल नहीं है। दो, इस, इस रो में चार बॉल्स हैं, इसमें दो, दो हैं, तो ऐसे नहीं होगा। फिर अब अगर उसको सपोज सिक्स बॉल को अरेंज करना हो एक ही रो में, वो भी हो जाएंगी। कैसे, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ये उसने छः कॉलम बन गए और एक रो बन गई। तो ये हमें नंबर ऑफ अरेंजमेंट्स हमें यहाँ पे देखने को मिले। अब इसमें अगला टर्म आता है PLAYING_WITH_NUMBERS में factors and its multiple. Factors and multiple. अब कोई भी नंबर है उसके फैक्टर्स क्या क्या होते हैं और उनके मल्टीपल्स क्या होते हैं, वो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सपोज कोई एक नंबर है फोर, ठीक है, ये नंबर है, इसके फैक्टर्स क्या क्या होंगे। फैक्टर्स मतलब वो NUMBERS जिससे ये हमें दिया गया नंबर डिवाइड हो जाए, डिविजिबल हो।
कहानी जो यानी क्षेत्र।
अब इससे फोर को किससे, फोर किससे डिविजिबल है, अगर हम फोर को हम लोग ट्राई करेंगे, अब हम लोग देखेंगे फोर को हमने वन से डिवाइड किया, डिवाइड हो गया फोर टाइम्स और यहाँ पे ज़ीरो, ठीक है।
ऐसे ही रशिया में कलुगा नाम से।
तो यहाँ पे फोर से डिवाइड हो गया। अब टू से हम लोग करेंगे, टू से किया तो टू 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 जा फोर, तो यहाँ पे ये भी डिवाइड हो गया। थ्री से करके देखेंगे, थ्री से करके देखेंगे तो वन थ्री और रिमाइंडर यहाँ पे बचा वन, तो ये परफेक्ट डिविजिबल नहीं है। अब हम लोग फोर से करके देखेंगे, वन फोर, यहाँ पे भी ज़ीरो बचा है। ठीक है, तो हम लोग यहाँ से ऑब्जर्व करेंगे कि फोर के फैक्टर्स कौन कौन से हैं। फैक्टर्स वही होंगे जो परफेक्टली उस नंबर को डिवाइड कर पाएँ। अब परफेक्टली डिवाइड किस किस को कर दिया, मतलब यहाँ पे रिमाइंडर हमें ज़ीरो चाहिए। रिमाइंडर ज़ीरो कहाँ कहाँ है, यहाँ है तो मतलब वन फैक्टर है, यहाँ है टू भी फैक्टर है, यहाँ ये नहीं है, और ये फोर ये भी फैक्टर है। तो यहाँ से हम लोग एक चीज़ और ऑब्जर्व करेंगे कि अगर कोई भी नंबर दिया गया है, हमें उसका उसका फैक्टर निकालना है, तो उस नंबर से इक्वल होगा और लेस देन होगा, उस नंबर से उसके फैक्टर्स उस नंबर से ज़्यादा नहीं होंगे। एग्जाम्पल के लिए जैसे ये फोर है, फोर का फैक्टर वन है, टू है और फोर है, लेकिन फोर का फैक्टर फाइव नहीं होगा, सिक्स नहीं होगा, कोई भी और कोई नहीं होगा। ठीक है, तो ये तो होगा फैक्टर्स। अब फैक्टर्स में हम लोग आगे देखेंगे कुछ कॉमन फैक्टर्स की बात करेंगे। जैसे एक ये वन है, वन क्या है, हर एक नंबर का फैक्टर है। कोई भी कोई भी नंबर हो, टू हो, थ्री हो, फाइव हो, सेवन हो, टेन हो, हंड्रेड हो, वन ट्वेंटी थ्री हो, कोई भी नंबर हो, वन से डिवाइड जरूर होगा वो, और रिमाइंडर हमेशा नीचे ज़ीरो बचेगा। तो इससे क्या हमें पता चलेगा कि वन एक कॉमन फैक्टर है हर एक नंबर का। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है, अब कोई भी एक नंबर हो, जैसे ये है टू, टू अपने अपने खुद का फैक्टर है, टू से हम लोग टू को डिवाइड कर सकते हैं, थ्री को थ्री से कर सकते हैं, फाइव को फाइव से कर सकते हैं, सेवन को सेवन से कर, कर सकते हैं हम लोग। तो यहाँ से एक अगला क्या अगला स्टेटमेंट क्या है कि हर एक नंबर अब खुद का एक फैक्टर होता है। ठीक है, नेक्स्ट स्टेटमेंट है every factor of a number is an exact divisor of that number. कोई भी फैक्टर होगा कोई भी नंबर का, जैसे सपोज यहाँ पे हम लोगों ने, यहाँ पे हम लोग ले ले रहे हैं टेन, टेन के फैक्टर क्या क्या होंगे, वन, टेन वन से डिवाइड हो जाता, टू से भी डिवाइड हो जाता और फाइव से भी डिवाइड हो जाता। ठीक है, तो यहाँ से अगला स्टेटमेंट है कि कोई भी NUMBERS के फैक्टर्स होंगे जो जो फैक्टर्स होंगे वो परफेक्ट डिवीजर होंगे, कि मतलब अगर फैक्टर्स, फैक्टर से उन नंबर को डिवाइड किया जाए तो डिव-, यहाँ पे जो रिमाइंडर आएगा वो क्या बचेगा, जीरो। यहाँ पे कोई भी हम नंबर ले लो, कोई भी उसका फैक्टर ले लो, अगर हम उसको डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या बचेगा, जीरो। ठीक है, ये स्टेटमेंट था। अगला स्टेटमेंट क्या है, every factor is less than और equal to the given number. अब कोई भी नंबर हमें दिया गया है और उसका हमें फैक्टर निकालना हो तो उसके फैक्टर्स उस नंबर से या तो छोटे होंगे या फिर बराबर होंगे। ये टेन भी इसका फैक्टर है एक, क्योंकि टेन वन जा टेन, रिमाइंडर जीरो आएगा। तो स्टेटमेंट क्या थी, कोई भी नंबर के फैक्टर्स से अगर हम उसको डिवाइड करेंगे तो जीरो ही आंसर आएगा, परफेक्ट डिवीजर है, एग्जैक्ट। नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है, number of factors of a given number are finite. अब अगर कोई भी नंबर हमें दिया गया है अगर और उसके हमें फैक्टर्स निकालने हैं तो वो फाइनाइट नंबर होंगे। अब जैसे यहाँ पे हमें टेन का दिया था, हम फाइनाइट मतलब हम गिन सकते हैं उनको। हमें टेन का, हमने टेन के फैक्टर्स निकाले, टेन के फैक्टर्स क्या क्या निकले, वन टू फाइव और टेन। हम इनको काउंट कर सकते हैं, वन टू थ्री फोर। टेन के कितने फैक्टर हैं, चार। ठीक है, अब कोई भी नंबर हो हम उसके फैक्टर्स गिन सकते हैं, तो इसलिए फैक्टर्स फाइनाइट होते हैं। नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है, every multiple of a number is greater than और इक्वल टू डेट नंबर। अब ये है मल्टीपल्स की बात। मल्टीपल्स क्या होते हैं वो हम लोग देखेंगे। मल-, मल्टीपल्स मतलब हम कोई एक नंबर ले लें, सपोज हमने यहाँ पे फाइव ले लिया, अब हम इसमें कितने का भी हम इसमें मल्टीप्लाई करते चले जाएं तो वो फाइव से डिविजल, डिविजिबल होगा। सपोज हमने फाइव में टू का मल्टीप्लाई करें टेन, थ्री का मल्टीप्लाई करें फिफ्टीन, फोर का मल्टीप्लाई करें ट्वेंटी, फाइव का मल्टीप्लाई करें ट्वेंटी फाइव, तो ये जितने भी ये NUMBERS निकल के आ रहे हैं वो फाइव से डिविजिबल है, मतलब फाइव के मल्टीपल्स में आ रहे हैं। फाइव, फाइव में हम किसी का भी मल्टीप्लाई करें तो ये NUMBERS आएंगे। तो यहाँ से स्टेटमेंट ये है कि जब कोई भी मल्टीपल्स हो कोई भी नंबर का, तो वो हमेशा या तो इक्वल होगा या फिर ग्रेटर होगा। सपोज यहाँ पे हम फाइव वन, फाइव इंटू वन करें तो फाइव आंसर आ जाएगा, फाइव वन जा फाइव। यहाँ से क्या है कि जितने भी इसके मल्टीपल्स होंगे वो या तो इक्वल होंगे और या फिर ग्रेटर होंगे। फैक्टर्स में क्या था, या तो इक्वल होंगे या फिर लेस, लेस होंगे, उससे कम होंगे, और यहाँ मल्टीपल्स ज़्यादा होंगे। ठीक है, नेक्स्ट स्टेटमेंट है The number of multiples of a given number is infinite. अब कोई भी नंबर हमें दिया गया है, अब उसके मल्टीपल्स इनफाइनाइट होंगे। क्यों? क्योंकि हमें पता है फैक्टर्स में हम लोगों ने देखा था उसके फैक्टर्स तो फाइनाइट होंगे। क्यों? क्योंकि अगर टेन का कोई फैक्टर है तो हमें पता है ना कि अगर टेन से कम ही होगा तो टेन से कम तो हम काउंट कर सकते हैं। लेकिन अगर यहीं पे बोला जाए कि टेन के मल्टीपल्स, टेन के मल्टीपल्स यहाँ पे बहुत सारे हो सकते हैं, टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, ऐसे करते करते इनफाइनाइट हो सकते हैं, तो हम उनको काउंट नहीं कर पाएंगे। इसलिए मल्टीपल्स हमेशा कोई भी नंबर के इनफाइनाइट ही होंगे। Every number is a multiple of itself. अगला स्टेटमेंट है, कोई भी नंबर हो वो अपने खुद का मल्टीपल होता है। सपोज ये फाइव है, ठीक है, तो फाइव बन जा फाइव, ठीक है, ये मल्टीपल निकल के आया, नंबर क्या था फाइव, तो यहाँ से हर एक नंबर अपना खुद का मल्टीपल होता है, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे एक्सरसाइज नंबर थ्री पॉइंट वन की। First question, write all the factors of the following. अब मैं यहाँ पे फैक्टर्स बताने हैं, ट्वेंटी फोर के फैक्टर्स क्या क्या होते हैं। फैक्टर्स को रिप्रेजेंट करने का एक और तरीका होता, सपोज यहाँ पे हमें ट्वेंटी फोर के फैक्टर्स निकालने हैं, ट्वेंटी फोर किस किस से डिवाइड हो जाता, वन से हो जाएगा, वन इंटू ट्वेंटी फोर, और किससे हो जाएगा, तो ये हमने इसको फैक्टर्स, फैक्टर्स शो करने के लिए, रिप्रेजेंट करने के लिए ये तरीका होता। अब अगर हमें ट्वेंटी फोर को अगर हमें टू से डिवाइड करना तो क्या होगा, वन ट्वेल्व टाइम्स जाएगा, तो टू इंटू ट्वेल्व, ये फैक्टर्स बन गए। और क्या फैक्टर्स बन, बन जाएंगे, अगर हम थ्री से डिवाइड करें तो थ्री इंटू एट, और क्या फैक्टर्स बन जाएंगे, फोर से डिवाइड करें तो फोर इंटू सिक्स, ये हमारे फैक्टर्स बन गए। अब चाहो तो इसको उल्टा भी लिख सकते हैं, twenty four into one, twelve into two, eight into three, four into six, ये इसके फैक्टर्स आ गए, ठीक है। और बाकी इसके क्वेश्चन सेम है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन सेकंड में हम लोग देखेंगे write first five multiples of. हमें यहाँ पे फाइव मल्टीपल्स बताना है, ठीक है, फाइव मल्टीपल्स आगे के कोई भी जो नंबर हमें दिया गया है।
फाइव दिया हमें, हमें फाइव के अगले फाइव मल्टीपल्स बताना है। तो फाइव की टेबल में क्या क्या आता, फाइव की टेबल में फाइव वन जा फाइव आता। अगले इसको हमें नेग्लेक्ट करना है क्योंकि इसके हमें आगे के बताने। तो फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, थर्टी। ये हमने फाइव के पांच मल्टीपल्स बता दिए, ठीक है। अब ऐसी आप बी और सी करना। अब थर्ड है match the following, match the items in column one with the items in column two. अब हमें इनके न, जो हमें NUMBERS दिए हैं उनको मैच करना है। कॉलम वन में क्या है, थर्टी फाइव। थर्टी फाइव क्या है, multiple of eight, multiple of seven, multiple of seventy, factor of thirty. तो थर्टी फाइव यहाँ पे क्या है, मल्टीपल ऑफ सेवन, ठीक है। और बी सेकेंड है फिफ्टीन, फिफ्टीन क्या है यहाँ पे फैक्टर ऑफ थर्टी, थर्टी का फैक्टर है फिफ्टीन टू जा थर्टी। सिक्सटीन क्या है, मल्टीपल ऑफ एट, एट टू जा सिक्सटीन। ट्वेंटी क्या है, नीचे भी दिए गए हैं, ट्वेंटी क्या है, फैक्टर ऑफ ट्वेंटी, ट्वेंटी खुद का एक खुद का फैक्टर है। और ट्वेंटी फाइव क्या है, ट्वेंटी फाइव है फैक्टर ऑफ फिफ्टी। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन भी हो जाएगा। फोर्थ में क्या है, find all the multiples of nine up to hundred. अब हंड्रेड तक में नाइन के कितने मल्टीपल्स हैं ये सब हमें बताना है। तो ये आपके लिए होमवर्क है, ये आप लोग करना। आज के लिए इतना ही। अब बात करेंगे अगले टॉपिक की, थ्री पॉइंट टू की हम लोग बात करेंगे अगली वीडियो में। आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day.